इन दिनों पूरे विश्व में फैली कोरोना जैसी आपदा को लेकर जहां पूरा देश चिंतित है वहीं देश के प्रधानमंत्री शिरीमान मोदी के आहवान पर संपूर्ण भारत को लॉकडाउन किया गया जिससे आम जन्मानस को छोटी मोटी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है मजदूर वर्ग के लोग खाने तक को महताज हैं ऐसे में उन लोगों को चाहिए कि तमाम समाज सेवी संस्थाएं आगे आएं और उनका हर तरह से साथ दें वहीं कोरोना जैसी भयानक बीमारी भारत में पैर पसार रही है कुछ दुकानदारों ने मास्क आदी जरूरत के सामान पर ब्लैक बजारी शुरू कर दी है मास्क की भरती ब्लैक बजारी को लेकर मजदूर वर्ग मास्क नहीं खरीद पा रहा है और वे लोग कोरोना जैसी बीमारी की चपेट में आ सकती है इसी को देखते हुए मत्रा के किननर समाज ने पहल की है मत्रा के मजदूर वर्ग एवं देश की सेवा कर रहे पुलिस के जवानों को मास्क वित्रित किये जाए साथ ही सोनम चौधरी ने बताया कि जिन परिवारों पर खाने पीने की व्यवस्था नहीं है वो हमारे घर आकर हमसे जरूरत का सामान ले सकते हैं या फिर हमसे संपर्क भी कर सकते हैं उन्होंने अपना वाट्सेप नंबर भी सार्वजनिक किया है जिससे की किसी भी परिवार का कोई भी व्यक्ति भूका न रह सके और हम अपने देश को कोरोना जैसी भयानक आपदा से बचा सकें साथ ही उन्होंने सभी समाज सेवियों से अपील करते हुए कहा है कि हम सभी को आगे आना चाहिए और देश के प्रधानमंत्री श्रीमान मोदी के निर्देशों का पालन करना चाहिए जी मेरे नाम सौनम चोहाने हम यहां मत्रा की किनर हैं बरत पुर गेट पच्छी मंडी पंचाबी कलोनी में हमारा मकान है मेरी गुरू जी सपना बाई है और यह जो हमारी देश में बड़ा एक वाइरस पहला है जो चीन से आया है क्या कहीं से भी आया है और आने के बाद हम मतलब पब्लिक कितनी घोर उसमें आ गई ना घूश में के पूछो मतना के सबजी देख लो राशन पर देख लो सब पैसे बढ़ा दिये तो हमारी जो गुरू जी उनके दिमाग में कुछ हो आया कि उन्होंने सोचा कि माक्स बटवाए जाए गरीबों को डॉनिट करे हमारे सारे साती किंडर भी आया आगे और क्या बोलते हमारे जैसे मेडिकल स्टोर वाले भरत मेडिकल स्टोर वाले उन्होंने भी हमें कुछ पैसे कम करके उन्हों किया और हमारे साथ सबी ने बहुत अच्छे योगदान दिया आज के समय में बहुत लोग जो कंपनियां बंद हो गई हैं और कंपनियों में मजदूर फसे हुए उनको वस्ता नहीं है भीकल की को ट्रांस्पोर्ट की वहस्ता नहीं हो पा रही है तो क्या आप सरकार से कहना हो चाहेंगी दिल्ली से लोग आग राता फ्रोजावाद तक पै लग चुका है लेकिन सरकार को इन करीबों के बारे में तो बिल्कुल हर तरफ से सूचना चाहिए एक अलग अपनी इस्पेशल गाड़ी हो जिसमें सैरेंडाइजर हो मार्क्स हो या एंबुलेंस टाइप जैसी गाड़ियां पर सरकार को पास करवानी चाहिए खाली गरीब आद्मियों के लिए मजबूरों के लिए जो अपने घर पे बिचारें जाने पारे रो रहें अब वर्ट सब्वीडियो उठाकर देख लो कि वहुत से लखनाओं के हैं कहां के मुंबई में फसे पड़े दिली में फसे पड़े फैक्ट्रियों में फसे पड़े आगरे में कर दो कर दो बहुत अच्छी नार्किक है और हमारे लिए बहुत ज़ाद सेवा कर रहे हैं दिन और रात अपने बच्चों को छोड़के यहां पे हमारे पास अपनी duty निभा रहे हैं और उसके बाद अगर वो safe नहीं है तो हम कहां से safe हैं उनके पास marks नहीं थे हम ने दे दिये कोई बात नहीं यह तो हमारा फर्स था हम आमनाक लिको बात रहे हैं उनको भी बाठते हैं गराओं पर राशन नहीं पहुच पा रहा है बहुश्चारी दिक्कत है हो रही है पब्लिक को हम कि प्राइवे't हो जैसे हमारे सामने वाला कब्रूस्तान हम सब्सक्राइव तौह हम भी कब तक कहा तक आप लोग जो हमें देते हैं जो हमारे खाने पेटने से बचता है वो हम आप ही लोगों को पुन लगाते रहते हैं शादियां करना ये सब कुछ करना ये सब इतना है और राशन भी पहुंचा रहे हैं हम बहुत से लोगों के गरीबों के गर्जन के गर्जन के गर्जन के गर्जन के गर्जन के गर्जन के फिरी में राशनाएं गरीबाएं अपने लेके आ जाएं तो आपना नंबर इस्यू करना चाहेंगे जी विल्कुल मेरा नंबर है 9810383529 आप इस नंबर पे फोन करके जो गरीब होगा जो हमसे हैल्प होगी हम जरूर करें दन्यवाद जैहिंग जैबारत